नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। तारीख है 17 नवंबर 2021 और यहाँ पे 18 नवंबर 2021 के लिए दोस्तों NIFTY के heavy weight, sorry heavy weight नहीं बल्कि NIFTY के फार्मा, मेटल, आईटी और साथ ही FINANCIAL STOCKS के आंसर्स लेकर आपके सामने मैं हाजिर हूँ। सबसे पहले हम लोग फार्मा को देखेंगे, लेकिन बता दूं अभी तक अगर आप लोगों ने RK TRADING mobile app को डाउनलोड नहीं किया तो ज़रूर डाउनलोड करें। लाइव मार्केट में कॉल्स मिलने के साथ साथ चार्ट एनालिसिस, स्टडी मटेरियल आपको वहाँ पे मिलता रहता है। तो चलिए शुरुआत करता हूँ सबसे पहले फार्मा इंडेक्स से। और फार्मा इंडेक्स में हम लोग पहले लगा लेते हैं इंडेक्स के, और इंडेक्स आ गया यहाँ पे। थोड़ा लेट वीडियो दे रहा हूँ इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। देखिए बिल्कुल अपने सपोर्ट एरिया पे आ गया है फार्मा, बहुत ही शानदार तरीके से। फार्मा में ये समझना पड़ेगा कि ये इसका एक मेक और ब्रेक लेवल है। अगर इस लेवल को होल्ड नहीं कर पाए तो आप डेढ़ सौ पॉइंट से लेके दो सौ पॉइंट तक NIFTY के फार्मा इंडेक्स में फॉल देख सकते हैं, जिसके वजह से आपको NIFTY के, जिसके वजह से फार्मा के मैक्सिमम स्टॉक में फॉल बन सकता है। लेकिन यही एरिया एक बाउंस एरिया भी है, तो स्टॉक्स यहाँ से रिवर्ट भी करने के चांस बनते हैं। तो दोनों ही तरफ के व्यू रहेगा क्लियर, क्योंकि ऐसे जगह पे है जहाँ पे आप वन साइड ये सिर्फ नहीं सोच सकते कि यहाँ से बाय जाएगा या सेल, क्योंकि यही एरिया से ये पहले भी ऊपर गया है, लेकिन इस एरिया के नीचे आ जाने पर ये कमज़ोर हो जाएगा। तो इस बात को भी ध्यान में रखना है आपको। हाँ, ऊपर कब, जब ये ऊपर तेरह हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो फिर ये पॉजिटिव हो जाएगा NIFTY का फार्मा। एस्ट्राजेनेका देखिए पॉजिटिव रहा आज का सेशन में, है ना। ऊपर के लिए अभी भी लेवल ओपन है, हमारा टारगेट बत्तीस सौ के लिए, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं। अरबिंदो फार्मा नीचे के लोअर लेवल की तरफ आने की कोशिश कर रहा है। अरबिंदो फार्मा एक बेहतरीन प्राइस चैनल में फंसा हुआ है। इस प्राइस चैनल का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है छः सौ पचास रुपये का, सिक्स फिफ्टी के आसपास का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जो कि ये बिल्कुल इसके आसपास आने की कोशिश कराएगा। सिक्स सिक्सटी फाइव को ये ब्रेक करता है नीचे, आज का जो लो पॉइंट है उसको ब्रेक करता है नीचे, तो फिर ये सिक्स सिक्सटी की तरफ आने और सिक्स फिफ्टी की तरफ आने की कोशिश कर सकता है। और अगर बाउंस करना है तो यही एरिया जहां से बाउंस करेगा। और बायोकॉन देखिए एकदम पॉजिटिव मूवमेंट, कल भी मैंने बायोकॉन के बारे में आपको बताया था कि ये आपको अप साइड के मूवमेंट दिखा सकता है बायोकॉन, क्योंकि काफ़ी पुराना ट्रेंड लाइन को इसे ब्रेक करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। नेक्स्ट टारगेट इसका तीन सौ अस्सी रुपये का है। कैडिला हेल्थ केयर की बात करें, कैडिला हेल्थ केयर कमज़ोर हो चुका है नीचे की साइड में। आप देखिए बहुत ही पुराना इसका ये डेली का चार्ट है। डेली के चार्ट को मैं अगर हटा दूं और इसका अगर वीकली चार्ट लगाएं तो क्या दिखता है वीकली के चार्ट पे कि ये लगभग अप्रैल मंथ का जो सपोर्ट एरिया था उस एरिया को इसने आज ब्रेक कर दिया है। अब ये इसके बाद जो नीचे एरिया बन रहा है वो एरिया बन रहा है चार सौ साठ रुपये का। तो मुझे लगता है ये जल्द ही आपको फोर सिक्सटी के लेवल दिखा सकता है।
सिप्ला 920 के ऊपर जाए तो बाय, 920 के नीचे आए सेल। ये फॉर्मूला मैंने आपको कल ही परसों दो दिन कंटिन्यू सिप्ला के बारे में बता दिया था कि 920 के ऊपर निकलेगा बाय करेंगे, 920 के नीचे निकलेगा सेल करेंगे। और देखिए अगर आपने 920 के नीचे किया सेल किया होगा तो आज आपको 20 पॉइंट के प्रॉफिट बने होंगे, 20 पॉइंट का। अब 900 का एक सपोर्ट है, यहाँ से अगर ये बाउंस करता है तो अच्छी बात है, अगर 900 को भी तोड़ देगा तो 880 का टारगेट दिखाई देगा। डिविज लैब, डिविज लैब के पास में सपोर्ट एरिया है और वो है सैंतालीस सौ रुपये का। जब तक सैंतालीस सौ के ऊपर खड़ा है टेंशन नहीं लेना है, और ऊपर अड़तालीस सौ के ऊपर निकलेगा तो फिर उनचास सौ के टारगेट के लिए बाय करेंगे। सैंतीस सौ के ऊपर जाएगा डॉक्टर लाल पैथलैब तो अड़तीस सौ का टारगेट। डॉक्टर रेड्डी की बात करें, देखिए ये इसी ट्रेंड लाइन के पास होल्ड कर रहा है, नहीं ब्रेक कर पा रहा है ऊपर, लेकिन जैसे ही ब्रेक करे चार हज़ार आठ सौ साठ, चार हज़ार नौ सौ, नौ सौ पचास के टारगेट बन जाएंगे। ग्लेनमार्क फार्मा कमज़ोर हो रहा है लेकिन अभी ठीक है, अभी ऐसा कोई ख़राब कमजोरी का सिग्नल नहीं दिया है, चार्ट भी इसका बेहतरीन है, यहाँ से बाउंस कर सकता है कुछ इस प्रकार से यहाँ से ऊपर के साइड में, यानी कल अगर ये पाँच सौ छः, पाँच सौ सात को ब्रेक करता है तो पाँच सौ बीस, पाँच सौ तीस के टारगेट बन जाएगा। ग्रेनुल्स इंडिया की बात करें, देखिए ग्रेनुल्स इंडिया में भी ऊपर के साइड तीन सौ दस का लेवल है, ब्रेक करेगा तो तीन सौ बीस के लेवल। लुपिन का टारगेट, लुपिन नीचे के साइड में सपोर्ट है नौ सौ, नौ सौ को ब्रेक करेगा तो आठ सौ अस्सी तक आएगा। ऊपर अगर ये नौ सौ तीस को ब्रेक करता है तो नौ सौ चालीस से पचास के टारगेट दिखाएगा। नोवार्टिस की बात करें तो इसी जगह पे सपोर्ट है सात सौ अस्सी, इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। आठ सौ के ऊपर जाएगा तो आठ सौ बीस का टारगेट देगा। पिरामल, देखिए यहाँ से मैंने एरो लगा रखे हैं, यानी स्टॉक को यहाँ से बाउंस करके अप साइड में जाना चाहिए। कल इसमें मूवमेंट आ सकता है फार्मा में, डाउन साइड का फार-, फार्मा जैसा मूवमेंट दिखा रहा है डाउन साइड के, तो मैं भी चांस है कि ये डाउन साइड का ही मूवमेंट करता है अगर वो तोड़ देगा तो। लेकिन कुछ स्टॉक्स स्पेसिफिक अगर बात कर लें तो जिसमें ये स्टॉक ऐसा है जो अपने स्टैंड लाइन से ये ऊपर जाने की क्षमता रखता है, क्योंकि ये पहले भी इस तरह से ये कई बार कर चुका है, हर बार एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ऊपर चला जाता है। स्ट्राइड्स फार्मा खराब तो नहीं है लेकिन थोड़ी सी कमजोरी दिख रहा है चार्ट पे। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है चार सौ चौरासी से पचासी का, उसको तोड़ देगा तो ये ख़राब हो जाएगा और भी ज़्यादा। सन फार्मा की बात करें, देखिए ये ट्रेंड लाइन के पास में ये भी होल्ड कर रहा है धीरे धीरे, है ना, और ऊपर से भी एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है तो ट्रायंगल पैटर्न में फंसा।
हुआ है और सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है। ऊपर की साइड में जाने के लिए 813 से 15 को ब्रेक करेगा, 820 से 30 का टारगेट। टोरेंट फार्मा की बात करें तो 2850 के ऊपर निकलेगा तो 2950 का टारगेट देगा। वोकट फार्मा ये ठीक है, इस बॉक्स के अंदर रहेगा तो कोई ट्रेड नहीं बनेगा, बॉक्स के ऊपर 480 के ऊपर जाएगा तो 500 के लिए बाय कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों NIFTY के मेटल स्टॉक्स की तरफ। और मेटल में सबसे पहले हम लोग मेटल इंडेक्स को देखेंगे तो कंफ्यूज है मेटल इंडेक्स, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे, एक रेंज में घूम रहा है। छप्पन सौ के ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा और नीचे के साइड में पचपन सौ को ब्रेक करेगा तो निगेटिव हो जाएगा। अडानी इंटरप्राइजेस ट्रेन लाइन को ब्रेक नहीं कर रहा है, नीचे ऊपर क्लोज कर दे रहा है, यानी 1710 के ऊपर 1715 के ऊपर निकलेगा तो 1750 के टारगेट आपको आराम से अडानी दिखा देगा। नीचे 1690 को ब्रेक करेगा तो कमजोर हो जाएगा, 1675 का टारगेट। एपीएल अपोलो की बात करते हैं, 950 का एक रेजिस्टेंस है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये भी ब्रेक हो जाएगा एपीएल अपोलो में। 950 के ऊपर निकलेगा 1000 के टारगेट, नीचे एक सपोर्ट एरिया 890 का ब्रेक करेगा तो 875 का टारगेट। कोल इंडिया कमज़ोर है और अभी अपने सपोर्ट एरिया के पास आने की कोशिश कर रहा है एक सौ बावन के पास, तो एक बार आ जाए तो फिर वहाँ पर बात करेंगे। हिंडाल्को की बात करें, ये सपोर्ट पर आ गया, देखिए इस जगह पर मैंने कल लाइन लगा दिया था, ठीक उसके पास आके खड़ा हो गया। तो अब यहाँ से हिंडाल्को में दो चांसेस हैं कि अगर ये 440 के नीचे ही ट्रेड करने लगा तो कमज़ोर हो जाएगा, ऊपर 445 के ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा। हिंदुस्तान कॉपर की बात करें, हिंदुस्तान कॉपर में सपोर्ट एरिया है एक सौ बीस रुपये का, 120 के नीचे जाने पर ख़राब होगा, अदरवाइज ठीक ठाक है। 125 के ऊपर अगर बाउंस करता है तो 130 का टारगेट। हिंदुस्तान जिंक 335 के ऊपर और भी पॉजिटिव हो जाएगा, 340 से 45 का टारगेट आपको दिखाएगा। जिंदल स्टील सपोर्ट पर है, 380 के नीचे कल निकलता है, 380 के नीचे निकलता है, 375 से 70 का टारगेट। ऊपर की साइड में 385 का लेवल है, ब्रेक करेगा 390 का टारगेट और 400 का। जेएसडब्ल्यू स्टील 680 के ऊपर जाने के बाद पॉजिटिव होगा, अदरवाइज छोड़ देंगे। मोइल की बात करें तो मोइल में जो लेवल आ रहे हैं 180 का रेजिस्टेंस एरिया है, 180 के ऊपर जाने के बाद आपको 185 का टारगेट बनेगा। नेशनल एल्युमिनियम अभी ठीक ठाक है, ऐसे ख़राब उतना तो नहीं है, लेकिन ट्रेन लाइन को ब्रेक कर देता है तो ये कमज़ोर हो गया है। लो लेवल यानी 98 को ब्रेक करेगा तो और ख़राब हो जाएगा। एनएमडीसी सपोर्ट पर आने देते हैं 130 34 के पास में, तब उसके बाद बात करेंगे एनएमडीसी के बारे में। रत्नामणि मेटल्स कोई दिक्कत नहीं, अभी छोड़ देंगे, साइडवेज में है। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ऊपर की साइड में 116-17 को ब्रेक करेगा तो 120 और नीचे ब्रेक करेगा 112 को तो 110 से 8 का टारगेट। टाटा स्टील की बात करें, नीचे के लेवल देखिए, टाटा स्टील में एक सपोर्ट एरिया है 1200 का। कल ही बात हुई थी कि 1200 के पास में इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इस एरिया के पास एक बार ये टाटा स्टील आ सकता है 1200 के आसपास में, तो ये एरिया पे नज़र रखना पड़ेगा। पहले ये रेजिस्टेंस था, अब वो सपोर्ट बन गया है। वेदांता पॉजिटिव है। यही मैं कह रहा था कि आप पूरा सेक्टर मत देखिए, आप स्टॉक स्पेसिफिक होके चलिए। देखिए टाटा स्टील नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव है, वेदांता है ना, तो 340 के ऊपर अगर वेदांता निकलता है तो 350 के टारगेट। वेलस्पन कॉर्प की बात करें तो आज देखिए ज़बरदस्त मूवमेंट वेलस्पन कॉर्प ने आपको दिखाया। ये कल बात हुई थी कि 150 के ऊपर जाने के बाद 155 से 60 के टारगेट मिलेंगे, तो वेलस्पन कॉर्प ने लगभग लगभग सारे टारगेट 165 के आसपास ये पहुँच गया। आज का हाई प्राइस देखें तो ये ज़बरदस्त मूवमेंट दिया है इसने, जो तेज़ी दिखाया दस परसेंट से ज़्यादा गया था, दस परसेंट पे क्लोज किया तो एक सौ तिरसठ चौंसठ के आसपास का हाई लगा। तो एक ही दिन में इसने सारे काम निपटा दिए वेलस्पन कॉर्प ने। अब देखिए वेलस्पन कॉर्प पे निपट हो गया, अब कुछ नहीं करेंगे, अब करेंगे एक सौ पैंसठ के ऊपर जब निकलेगा तब देखेंगे। वॉल्यूम भी ज़बरदस्त आया है वेलस्पन कॉर्प में। तो ये था दोस्तों NIFTY के फार्मा और मेटल पे व्यू। चलेंगे IT के तरफ और IT index को सबसे पहले देख लेते हैं। IT index भी ब्रेकआउट के लिए तैयार है, हालांकि IT index में खराबी ऐसा कुछ भी नहीं है। रेजिस्टेंस एरिया के पास में ट्रेड कर रहा है छत्तीस हज़ार नौ सौ के आसपास में अगर ब्रेक करता है, सैंतीस हज़ार के ऊपर निकलता है तो सैंतीस हज़ार तीन सौ के टारगेट देगा। तो इस वजह से लगभग लगभग देखिए आज बिरला सॉफ्ट की रैली देखिए, आज बिरला सॉफ्ट ने जो मूवमेंट दिया है 440 के ऊपर गजब का मूवमेंट दिया, लगभग लगभग देखिए स्टॉक 500 वाले रेंज में चला गया। तो यही मैं कह रहा था बिरला सॉफ्ट जिस दिन इस रेंज के ऊपर निकलेगा आपको बड़े मूवमेंट दिखाएगा। कल भी ये बात हुआ था कि 440-45 के ऊपर निकलेगा तो 460 के टारगेट दिखाएगा। आज अगर बिरला सॉफ्ट में देखें तो 480 479 तक का हाई लगा दिया। अब 480 के ऊपर निकलेगा तो 500 के टारगेट बिरला सॉफ्ट आपको बना के दे देगा। कोफोर्ज में भी दो परसेंट की मूवमेंट आया, ज़बरदस्त मूवमेंट आया कोफोर्ज में भी। और आप साइड के लेवल देखिए 6000 इसका एक रेजिस्टेंस है, 6000 को ब्रेक कर देगा तो 6200 से 6300 के target. H C L technology support zone पर आने की कोशिश कर रहा है 1136 का, अगर ये ऊपर जाना है तो 1160 को ब्रेक करना होगा। इन्फो एज की बात करते हैं 6600 के ऊपर निकलेगा तो 7000 का टारगेट देगा। इन्फोसिस 1800 के ऊपर जाने के बाद 1825 से 50 का टारगेट। जस्ट डायल नीचे के एरिया को ब्रेक करा है। देखिए अगर ये लोअर लेवल को ब्रेक करता है 745 को तो 730 तक गिरने के चांसेस के बना सकता है जस्ट डायल में। एल एन टी इन्फोटेक आज का जो हाई लगा है देखिए सात हज़ार पाँच सौ पैंसठ के आसपास में, यानी छिहत्तर सौ अगर ब्रेक कर जाएगा तो आपको ये 8000 के लेवल में चला जाएगा L N T Infotech. Mindtree hold कर रहा है, 5000 के ऊपर निकलेगा 5100 से लेकर 5200 के टारगेट। एम्फासिस ठीक उसी तरह से 3500 के ऊपर निकलेगा तो मूवमेंट करेगा 3600 के लिए, नीचे 3400 को ब्रेक करेगा 3300 का टारगेट। टाटा कंसल्टेंसी टीसीएस की बात करें, टीसीएस ऊपर पैंतीस सौ अस्सी से पचासी के ऊपर निकलेगा छत्तीस सौ बीस के टारगेट। टा-, टाटा इलेक्सी की बात करते हैं तो अड़सठ सौ का एक छोटा सा रेजिस्टेंस एरिया है और नीचे एक सपोर्ट एरिया भी है, लेकिन ये जिस जगह पे खड़ा है वो थोड़ा कन्फ्यूजन है। छः हज़ार पाँच सौ चार, छः हज़ार पाँच सौ बीस के नीचे आने पे ख़राब हो जाएगा, ऊपर चलेगा छः हज़ार सात सौ को ब्रेक करेगा तो छः हज़ार आठ सौ का टारगेट देगा। टेक महिंद्रा मूवमेंट में है और अपने हायर जोन को क्लेम करने की कोशिश कर रहा है। कल टेक महिंद्रा पर नज़र रखिए, अप साइड में 1630 को अगर ये ब्रेक करता है तो ये आपको 1650 से लेकर 1675 तक का टारगेट दिखाएगा। विप्रो ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है, 670 के ऊपर निकला हुआ 680 से 700 के टारगेट की तरफ भागेगा विप्रो। तो ये है IT पे भी व्यू। अब चलेंगे ज़रा फाइनेंशियल स्टॉक की तरफ और फाइनेंशियल में बजाज फाइनेंस से स्टार्ट करते हैं। बजाज फाइनेंस पर नज़र रखिए, सात हज़ार छः सौ अस्सी, पचासी, नब्बे इसके ऊपर निकलेगा तो सात हज़ार आठ सौ के टारगेट देगा। बजाज फिनसर्व ठीक उसी तरह अठारह हज़ार पाँच सौ के ऊपर जाएगा तो उन्नीस हज़ार के टारगेट। चोला फाइनेंस छः सौ बीस के ऊपर जाए बाय करिए, छः सौ बीस के नीचे आ जाए सेल कर दीजिए, सीधा सीधी इसका हिसाब है। इंडिया बुल हाउसिंग की बात करें, इंडिया बुल हाउसिंग में देखिए ये कल भी बताया था, ये रिस्की ट्रेडर वालों के लिए, सेफ ट्रेडर के लिए नहीं है। ये धीरे धीरे अपने लोअर लेवल के पास आ रहा है, तो एक बार यहाँ पे आ जाए, देन जब यहाँ से ये बाउंस करेगा तब फिर पोजीशन बना के अपर जोन की तरफ भागने की कोशिश करेगा, उसको कैच करेंगे। एलआईसी की बात करें तो एलआईसी कमज़ोर है, नीचे सपोर्ट है 400 को, एक बार ये 400 को टच कर सकता है। एलएनटी फाइनेंस पॉजिटिव जगह पे चौरासी को ब्रेक करेगा, 84 को तो 86 का target. Manappuram finance buy on dip करना, नीचे आएगा तो बाय करेंगे लंबे समय के लिए। एमएनएम फाइनेंस नीचे के एरिया को अगर ब्रेक करता है 177 को तो सेल करेंगे 172 से 170, 168 तक जाएगा। मुथूट फाइनेंस 1660 के ऊपर जाएगा तो 1700 का टारगेट, नीचे 1620 को ब्रेक करेगा तो 1580 का टारगेट। एस आर ट्रांसफिन 1650 के ऊपर जाएगा तो 1700 का टारगेट एस आर ट्रांसफिन भी आपको दिखा सकता है। तो यह है NIFTY के मेटल फार्मा IT पर, उसके साथ फाइनेंशियल स्टॉक पर मेरा व्यू पसंद आया तो फीडबैक जरूर दें और अगर मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।